दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि ये रियलिज्म क्या है। रियलिज्म से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट राइटर्स हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, इस वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन इस वीडियो में हम लोग ढंग से रियलिज्म को समझने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा रियलिज्म, hindi में इसको बोलते हैं यथार्थवाद। इसकी स्टार्टिंग हुई थी मिड नाइनटीन सेंचुरी में फ्रांस से। फ्रांस में साल 1948 में एक रिवॉल्यूशन हुआ था जिसे फेब्रुअरी रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। इस रियलिज्म में क्या किया गया, रोमांटिक्स को रिजेक्ट किया गया। रोमांटिक्स ने जो एक इमेजिनरी वर्ल्ड बना लिया था उसके आइडियाज़ को रिजेक्ट किया गया और अब इंसान की रियल लाइफ, उसकी रियल सिचुएशंस की तरफ फोकस किया जाने लगा। फ्रेंच लिटरेचर में इसकी शुरुआत की थी मैरी हेनरी बॉयल ने, जबकि रशियन लिटरेचर में इसकी शुरुआत की थी पुश्किन ने। इन्होंने कोशिश की कि हम अपने लिटरेचर में सच दिखाएंगे, एक्यूरेसी के साथ में दिखाएंगे, ऑब्जेक्टिव ट्रुथ बताएंगे और सब्जेक्ट मैटर जो होगा वो एकदम रियल होगा, उसमें आर्टिफिशियलिटी बिल्कुल नहीं होगी। हम लोग अपने लिटरेचर में आर्टिस्टिक कन्वर्सेशंस नहीं डालेंगे और सुपरनैचुरल एलिमेंट्स बिल्कुल नहीं डालेंगे। पास्ट की बात नहीं करनी है बल्कि आज की बात करनी है, कंटेम्प्रेरी लिटरेचर लिखना है और ऐसी चीज़ें लिखनी है जो हमारी लाइफ से रिलेटेड हो, फैमिलियर चीज़ें लिखनी है। एवरीडे एक्टिविटीज़ और अपने एक्सपीरियंस लिखेंगे। ऐसी ईडियम्स का यूज़ करेंगे जो हमारी आम बोलचाल की भाषा में यूज़ की जाती है। एक बहुत ही फेमस वर्क था 1957 का द राइज ऑफ नोवेल। उसके अंदर एक लाइन है, novel's novelty is its formal realism. उस वर्क के अंदर एग्जाम्पल्स हैं डैनियल डेफो के, सैमुअल रिचर्डसन की और हेनरी फील्डिंग्स की नोवेल्स की। देखो, जॉर्ज एलियट का नाम आप सबने सुना होगा। उनके तीन प्रिंसिपल्स थे जो रियलिज्म को लेकर उन्होंने दिए थे। फर्स्ट प्रिंसिपल था परस्यूट ऑफ ट्रुथ। वो कहती है जो झूठ है वो बहुत इजी होता है, falsehood is so easy and truth is so difficult. दूसरा प्रिंसिपल था इट मस्ट बी मॉरलिस्टिक, कि कोई भी वर्क आप लिखो वो मॉरलिस्टिक होना चाहिए, इट मस्ट बी ऑथेंटिक, और ऑथेंटिक होना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे हिस्ट्री ऑथेंटिक लिखी जाती है वैसे ही। अब मैं दो की टर्म्स बताता हूँ, पहली है वेरिसिमिलिट्यूड और दूसरी है क्वाटिडियन। ये दो की टर्म्स हैं जो आपको रियलिज्म को लेकर याद रखनी पड़ेगी। ये जो मूवमेंट था रियलिज्म का, ये आया था मेनली चार कंट्रीज में। सबसे पहले फ्रांस। फ्रांस में इसको कौन ड्राइव कर रहे थे? दो राइटर्स थे, फ्लैबर्ट और बेल्जाक। फ्लैबर्ट वो थे जिन्होंने मैडम बावरी लिखी थी और इंग्लैंड में जॉर्ज एलियट और चार्ल्स डिकन्स, जबकि रशिया में डोस्टोवस्की और लियो टॉल्स्टॉय। जबकि अमेरिकन रियलिज्म में सबसे बड़ा नाम था विलियम डीन हॉवेल्स और हेनरी जेम्स का। विलियम डीन हॉवेल्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, इनको डीन ऑफ अमेरिकन लेटर्स भी कहा जाता है। अभी तक मैंने आपको बताया इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपको रियलिज्म के बारे में पता होने चाहिए। अब मैं टाइप्स बताता हूँ कि कौन-कौन से टाइप के रियलिज्म होते हैं। सबसे पहला टाइप है किचन सिंक रियलिज्म, जिसे किचन सिंक ड्रामा भी कहा जाता है। दूसरा टाइप है मैजिकल रियलिज्म, तीसरा टाइप है सोशल रियलिज्म और चौथा और मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप है साइकोलॉजिकल रियलिज्म। चलिए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले किचन सिंक रियलिज्म। देखो, किचन सिंक ड्रामा में एक फेमस प्ले लिखा गया है जॉन ऑसबॉर्न का, लुक बैक इन एंगर। इस टाइप के ड्रामास के अंदर यंग वर्किंग क्लास ब्रिटिश लोगों की लाइफ को दिखाया जाता था। वर्किंग क्लास जो फैक्ट्रीज वगैरह में काम करती है और ज़्यादातर अपना फ्री टाइम पब्स में या बार्स में गुजारना पसंद करती है। और इस टाइप के ड्रामास की मेन लोकेशन किचन, रेस्टोरेंट्स या फिर बार्स वगैरह होती थी, इसलिए इन ड्रामास का नाम पड़ा किचन सिंक ड्रामास। और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस टाइप के ड्रामास के अंदर टैबू सब्जेक्ट्स पर फोकस किया जाता है, such as adultery, pre marital sex, abortion और क्राइम। मैं आपको और भी एग्जांपल्स दे सकता हूँ लुक बैक इन एंगर के अलावा, my flesh my blood, a taste of honey, या फिर 1957 की novel room at the top. ये एक नोवेल है और किचन सिंक ड्रामा का अच्छा एग्जाम्पल है। दोस्तों मैं आगे बढ़ता हूँ और आपको बताता हूँ मैजिकल रियलिज्म के बारे में। ये रियलिज्म से थोड़ा सा परे होता है, होता रियलिज्म ही है, इसमें एक थिन लाइन होती है जो ब्लर होती है बिटवीन फैंटेसी एंड रियलिटी। मतलब इस टाइप की नोवेल्स के अंदर, मैजिकल रियलिज्म में लिखी हुई नोवेल्स के अंदर बताते तो रियलिटी ही हैं, सच ही बताते हैं, लेकिन उसके अंदर कुछ मैजिकल एलिमेंट्स शामिल कर देते हैं। जैसे सलमान रश्दी की नोवेल है फेमस मिडनाइट चिल्ड्रन, और गैब्रियल गार्सिया मार्क्वेस की एक नोवेल है 100 years of solitude. Toni Morrison की एक नोवेल है बिलवेड, ये भी एक अच्छा एग्जाम्पल है। तीनों को मैंने कवर कर रखा है, तीनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हम बात करते हैं सोशल रियलिज्म की। ये एक ऐसे टाइप का रियलिज्म होता है जो कि रियल लाइफ्स पर फोकस करता है। मतलब इसके अंदर भी पुअर क्लास, वर्किंग क्लास लोगों की लाइफ दिखाई जाती है, उनकी कंडीशंस दिखाई जाती है कि कैसे वो स्ट्रगल करते हैं। इस टाइप की नॉवेल्स का एक अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा द ग्रेप्स ऑफ राथ। ये नोवेल लिखी थी जॉन स्टाइनबैक ने, और विक्टर ह्यूगो भी एक अच्छे राइटर थे सोशल रियल, रियलिज्म पर लिखने वाले। अब रियलिज्म में जो चौथा टाइप है साइकोलॉजिकल रियलिज्म का, वो इनर थॉट्स, इनर फीलिंग्स, ऐसी चीज़ों पर फोकस करने वाला रियलिज्म साइकोलॉजिकल रियलिज्म कहलाता है। जैसे कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस में लिखी हुई नोवेल। इस टाइप के रियलिज्म में कैरेक्टर के दिमाग के अंदर देखा जाता है कि दिमाग के अंदर उसके क्या चल रहा होगा और क्या चीज़ उसे मोटिवेट करती है जो ऐसे डिसीजंस वो लेता है। जैसे कि मिसेस डेलोवे का कैरेक्टर आप देख लो, वर्जीनिया वुल्फ की फेमस नोवेल है। जैसे अगर आप नेट की तैयारी कर रहे हो तो आपको एक फेमस नोवेल ज़रूर पढ़नी चाहिए, क्राइम एंड पनिशमेंट और कैचर इन the राय। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट राइटर्स के नाम बताता हूँ जो रियलिज्म में बहुत इंपॉर्टेंट है। George Eliot, Charles Dickens, Daniel Defoe, Balzac, Flaubert, Leo Tolstoy, Anton Chekhov, William Dean Howells, Mark Twain और हेनरी जेम्स। विलियम डीन हॉवेल्स ने एक लाइन लिखी थी रियलिज्म को लेकर, ये आपको नोट कर लेनी चाहिए। Realism is nothing more and nothing less than a truthful treatment of a material, William Dean Howells ने लिखी थी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस छोटी सी वीडियो से आपको कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिलेगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। ऐसे ही बहुत सारी वीडियोस हम बनाते रहेंगे धीरे धीरे। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।